Hello everyone, welcome back to my channel. My name is Soni and welcome to Soni makeover. So guys, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ और मस्त होंगे। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो हमारी होने वाली है threading से रिलेटेड। जैसा कि देख सकते हैं इनकी आईब्रो की हेयर ग्रोथ कितना ज़्यादा हो रखी है और शुरुआत में आप लोगों ने नोटिस किया ही होगा कि इनकी एक आईब्रो मोटी है, एक आईब्रो पतली है। तो ऐसा जो है हेयर ग्रोथ बहुत ज़्यादा एक आईब्रो में हुई है, जहाँ मैं अभी कट कर रही हूँ, ये वाली आईब्रो मोटी है इनकी। और इससे क्या है, इस आईब्रो में ना इनके हेयर बहुत ज़्यादा घने हैं और बहुत ज़्यादा मोटे मोटे हैं और इसमें थोड़ा हल्की हल्की ग्रोथ है, इस वजह से मोटी पतली दिखाई दे रही है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हमने हेयर को कट कर लिया था एकदम मिनिमम जो शेप के बाहर है आईब्रो, और उसके बाद हमने पाउडर लगा दिया है। पाउडर लगाने का मेन मकसद यही होता है कि हमारे फेस पे जो पसीना और जो हमारा मॉइस्चर होता है वो सूख जाता है और स्किन ड्राई हो जाती है। और ड्राई स्किन पे धागा चलाने से क्या होता है, जो एकदम छोटे-छोटे बाल होते हैं ना वो बहुत इजी तरीके से आ जाते हैं हमारे धागे के अंदर और वो निकल जाते हैं। लेकिन अगर ऑयली स्किन में या मॉइस्चर वाली स्किन में अगर आप लगाएंगे, पसीने वाली स्किन में भी धागा चलाएंगे, तो इससे क्या होगा, बाल जो होता है वो फिसल जाता है धागे से और धागा भी गीला हो जाता है, ठीक है। तो धागा जब गीला हो जाता है और बाल फिसल जाता है तो हमें एक ही बाल को निकालने के लिए तीन से चार बार धागा चलाना पड़ता है, जिससे क्लाइंट को बहुत दर्द होता है और जो स्किन होती है वो छिल जाती है, कट भी सकता है। इस वजह से आपको पाउडर लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखिए ऊपर हमने एकदम मिनिमम हेयर निकाल लिए हैं। अब उसके बाद नीचे करना है तो हमें ये पॉइंट पे पकड़वाना है आईब्रो के। आईब्रो के पॉइंट पे जब आप दो उंगलियों से पकड़वा के खींचेंगे तो आपको क्लाइंट का नेचुरल शेप दिखाई दे जाएगा और आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी आईब्रो की शेप देने में। कैसा शेप देना है आपको, आपको बराबर वो गाइडलाइन दिखाई दे जाएगी। बस आपको बस इतना दिमाग में ध्यान रखना है कि आपको आईब्रो कितनी मोटी रखनी है। बस थोड़ी सी आप लाइन क्रिएट करें आगे का और उसके बाद उसी को फॉलो करते हुए आप आगे की आईब्रो कर सकते हैं। और देखिए जब हमारा आईब्रो का जो पॉइंट वाला हिस्सा आता है वहाँ पे हमें धागे को तिरछा कर लेना होता है, नीचे की साइड झुका लेना होता है, ठीक है। तो आपको देखिए अभी जितने सारे एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा हेयर है एक साथ बिल्कुल भी ना निकाले। बहुत से लोगों को मैंने देखा है कि एक साथ बहुत सारे बालों को निकालते, आप ऐसा बिल्कुल भी ना करें। थोड़ा अपने क्लाइंट की फीलिंग्स को भी समझना होता है हमें और थोड़ा कम दर्द हो इससे भी बहुत फ़र्क हो जाता है। अगर आप पार्लर रन कर रहे हैं तो आप जब भी क्लाइंट की आईब्रो करते हैं तो क्लाइंट का थोड़ा सा ध्यान दे, अगर उनको दर्द हो रहा है तो थोड़ा सा रुक जाए, इससे क्लाइंट को थोड़ा सा रिलैक्स करने का टाइम मिलता है और क्लाइंट भी यही सोचता है कि अच्छे से किया है, संभाल संभाल के किया है, तो वो क्लाइंट दोबारा आपके पार्लर पे आएगा। ऐसा बहुत बार हुआ है कि मेरे पार्लर पे कोई भी क्लाइंट आते वो दूसरी जगह से करवा के आते तो मुझे रिव्यू ज़रूर देते, बोलते कि इतना दर्द हुआ, बहुत दर्द हुआ और बहुत फटाफट कर रही थी, तो ऐसा फ़र्क पड़ जाता है, ठीक है। तो आप अगर शेप दे रहे हो, आईब्रो बना रहे हो, तो आपको क्लाइंट के बारे में सोचना है, अगर दर्द हो रहा है तो रुक जाना है। तो देखिए अब हमारा दूसरा साइड का आईब्रो चालू हो गया है, हमने स्टार्ट कर दिया है। अभी देखिए नीचे के हेयर्स को हमने एकदम मिनिमम ही निकाला है। और गाइस जब भी आपके क्लाइंट का आईब्रो हो जाए और क्लाइंट देखे तो बोले कि हमारा आईब्रो मोटा है, आप थोड़ा सा पतला कर दीजिए, तो बहुत से लोग क्या करते हैं आईब्रो के ऊपर वाले हेयर्स को निकालते हैं, लेकिन ये बहुत गलत तरीका है आईब्रो करने का। जब भी क्लाइंट को मोटी आईब्रो नहीं पसंद आती है, पतला करना है, तो आपको नीचे से ही देना है। भले आपने शेप कितना अच्छा क्रिएट कर लिया हो, लेकिन आपको नीचे से ही हेयर को निकालना है। इससे क्या होगा, हमारी आईब्रो जो होती है वो उठी उठी सी दिखाई देती है और जिसकी वजह से फेस का लुक बहुत अच्छा दिखाई देता है। लेकिन अगर आप ऊपर के हेयर को निकालते हैं तो हमारी आईब्रो जो होती है वो नीचे आ जाती है, आँखों पे आ जाती है, झुकी हुई सी दिखती है और झुकी हुई आईब्रो हमारे फेस को रोता हुआ दिखाई दिखाता है। तो आपको इन सब बातों का ध्यान देना है। ज़्यादा से ज़्यादा आपको नीचे के ही हेयर निकालने हैं, ऊपर के हेयर बहुत मिनिमम निकालना है, जितने में आपका शेप बन जाए बस उतना ही निकालना है। तो देखिए अब यहाँ पे एक्स्ट्रा हेयर दिख रहे थे, हम ऐसे ही बिना पकड़ाए ही निकालेंगे। क्यों? क्योंकि ये हमें एक्स्ट्रा हेयर दिखाई देंगे, लेकिन अगर हम पकड़वा देंगे क्लाइंट से बोल के तो वो आईब्रो ऊपर हो जाती है और जो बाल होते हैं वो उसमें आईब्रो में छुप जाते हैं। तो जब हम आईब्रो को एकदम सामने से देखते हैं तब भी अगर एक कोई एक्स्ट्रा बाल दिखता है तो आपको बिना पकड़वाए ही निकालना है। उससे क्या होगा, आप वही बाल निकाल पाओगे जो जो है शेप के बाहर दिखता है, ठीक है। अगर आप पकड़वाने जाएंगे तो आपका शेप थोड़ा सा गड़बड़ा सकता है। तो देखिए इनका जो एक आईब्रो है, आईब्रो था वो पूरा कंप्लीट हो गया था और उसके बाद दूसरा किया, उसके बाद हम फोरहेड करेंगे। फोरहेड पे जब भी धागा चलाते हैं तो एकदम हल्के हाथों से ही चलाएं, ज़्यादा प्रेस करके ना चलाएं, क्योंकि यहाँ की स्किन सेंसिटिव होती है। बहुत से लोगों को धागा सूट नहीं करता है और उनको पिंपल्स आ जाते हैं फोरहेड करने से। तो आपको इस बात का ध्यान देना है। अगर बहुत ज़्यादा स्किन सेंसिटिव है तो क्लाइंट को बोले कि आँखों को जो आईब्रो है उसे थोड़ा सा नीचे की तरफ खींचे, इससे क्या होगा, स्किन स्ट्रेच हो जाएगी और धागे में स्किन नहीं आएगी। तो देखिए बीच के भी हेयर्स को हम अच्छे तरीके से रिमूव करेंगे, यहाँ के हेयर छोड़ने नहीं हैं, क्योंकि यहाँ का जो हेयर होता है ना उसे निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि औरतें यहाँ पे बिंदी लगाती हैं, अगर बाल ज़्यादा आ जाते हैं तो बिंदी अच्छे से चिपकती नहीं है। तो देखिए हमने अब चेक कर करके ही सारे हेयर्स को निकालेंगे, बिना चेक किए नहीं निकालेंगे, ठीक है। सामने से क्लाइंट के खड़े हो जाना है और दोनों आईब्रो को देखना है कहाँ से क्या मोटा पतला लग रहा है। अगर दोनों बराबर है तो किस कौन सी आईब्रो में आईब्रो की शेप के बाहर बाल है वो सब चेक कर लेना है।
पहले खुद चेक करें चारों तरफ से घूम के और उसके बाद ही क्लाइंट को चेक करने के लिए बोलें या दिखाएं आईना। नहीं तो क्या होता है, वो अच्छा नहीं होता है कि अगर क्लाइंट हमें बोलता है कि देखिए यहाँ से छुटा है, ये निकालिए वो निकालिए, ये थोड़ा सा थोड़ा सा ख़राब लगता है। हमें अपनी कमियों को खुद ही निकाल के उसे खुद ही सुधारना है, हमें दूसरों को नहीं दिखाना है अपनी कमियों को, ठीक है। तो मैं यही करती हूँ, पहले मैं खुद चेक कर लेती हूँ, जब मुझे कोई कमी नज़र नहीं आती तभी मैं क्लाइंट को शीशा पकड़वाती हूँ। तो देखिए अब आईब्रो हो चुका है। अब देखिए मैं कैसे चेक कर रही हूँ, सारे आईब्रो को अच्छे से जो उठे हुए बाल है उसको नीचे करके सब चारों तरफ से देख के चेक करके फिर उसके बाद मैंने क्लाइंट को दिखाया, तब क्लाइंट ने कहा ठीक है। तो देखिए एक आईब्रो आपको मोटी और पतली दिखाई देगी, तो मोटी पतली कोई भी आईब्रो नहीं है, दोनों सेम है, बस एक में बहुत घना बाल आया है और एक में गैप गैप करके आया हुआ है।